इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Bixa Botanical Brahmi Powder अपने एडेप्टोजन गुण और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र आराम के कारण मस्तिष्क विकारों, त्वचा रोगों, तंत्रिका विकारों और अनिद्रा के इलाज में मदद करता है। ये शामक, विषहरण, रक्त शोधक, रेचक, मूत्रवर्धक के रूप में कार्य करता है और इसमें इमेंगोग गुण होते हैं। आयुर्वेद में उल्लेख है कि जड़ी बूटियों का नियमित सेवन मानसिक भ्रम को दूर करता है और बेहतर सोच का समर्थन करता है। आयुर्वेद के अनुसार गोटुकोला पाउडर खराब वात को शांत करने और रक्तपित्त के लक्षणों को कम करने के लिए दिया जाता है। माना जाता है कि मंडुपर्णी में वासोडिलेटर क्रिया होती है, जो रक्त परिसंचरण में सुधार करने और त्वचा से विषाक्त पदार्थों को निकालने में मदद करती है। आधुनिक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार मंडुकपर्णी गोटुकोला में ट्राइटरपेनोइड्स, सैपोनिन्स, एल्कलॉइड्स, कड़वे सिद्धांत होते हैं। कहा जाता है कि गोटुकोला में कम से कम शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत एशियाटिकोसाइड होता है, जिसकी गणना सूखे के आधार पर की जाती है। एशियाटिकोसाइड कुष्ठ रोग और त्वचा रोगों पर लाभकारी प्रभाव दिखाता है। गोटुकोला प्रायोगिक पशुओं में यकृत, फेफड़े, तंत्रिका गैंग्लिया और प्लीहा में ट्यूबरकुलर घावों पर भी सकारात्मक प्रभाव दिखाता है। बताया गया है कि गोटुकोला में मौजूद अल्कलॉइड शांत करने वाली और एनाबॉलिक गतिविधि प्रदर्शित करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्वस्थ मस्तिष्क कार्य का समर्थन करता है। दो, विशेष रूप से वाणी विकलांगता के लिए संवेदी अंग टॉनिक के रूप में सहायता करता है। तीन, इसमें ट्राइटैपिन्स होता है जो समग्र स्वास्थ्य और दीर्घायु को बेहतर बनाने में सहायक होता है। चार, सैपोनिन द्रव परिसंचरण में सुधार करने और जोड़ों की सूजन को रोकने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।